Smart City concept और Smart City Passigart के बारे में तो आपको कुछ idea है लेकिन Smart City का जो mission है उसका, actual उसका mission क्या है इसमें, इसके पीछे जो idea है और जो सोच है, वो है to look at compact areas and to create a replicable model Compact areas मतलब, जैसे मैं बार-बार education का example दे रहा हूँ Passigart में पहला college बना, Passigart में पहला school बना और Passigart में बहुत सारे वैसे educational institutions है, higher learning के जो अभी fully established है और future में भी हम लोग expect करते हैं कि Passigart और भी educational institutions, Passigart में established होगा तो यह compact area है, जहाँ पे Smart City का जो concept है, उसको develop किया जासे जिसको देख के दूसरा है कि यहाँ, Passigart में एक ऐसा Smart City है जो educational hub है और वो educational hub जो है Smart City Passigart वो सारा दुनिया देखे और वो सारा दुनिया कुछ चीज़ को नगल करने की कोशिच करे, यह जो है replication of a model, तो वो सोच है इस entire Smart City Mission का, फिर हमारा जो focus है वो है sustainable development and inclusive development, sustainable का मतब यह होता है कि आप development जरूर करें, आप जरूर grow कीजिए, लेकिन grow करने का यह मतलब नहीं है, development करने का यह मतलब नहीं है, कि आपका अपना city जो है, उसको गंदा करें, आपका जो अपना नदिया जो इसको गंदा करें, आपका जो पेर बहुत हैं, उसको आप destroy करें, उसका यह मतलब नहीं होता है, तो sustainable development का यह मतलब होता रहा है कि जिस स्तीति में जिस एंविरोन्मेंट में हम अभी जी रहे हैं वही एंविरोन्मेंट हमको अपने पच्चों के लिए छोड़के जाना है